इस मेले में आपका पधारना इस मेले के महत्व को कई गुना बढ़ा देता है पिछले दोनों पधारमंत्री जी ने इसी शिल्फ और कलाकारी के समंध में जो कुछ परगट किये गए विचार उन विचारों को संकलित करके जो लोग विशेश तर पर हमारा जो कंटर है तंजानिया वहां के लोगों के लिए भी I especially welcome the artisan and craft persons of the United Republic of Tanzania and partner country of the fair We are delighted to have you here from the land of words great archaeological exhibitions and their scientific interpretation having a rich legacy of sculptures, the art and craft of great East African country of Tanzania will surely be a center of attraction at the fair पानी रास्तियों मोने बहुदया इस मेले में आपका पधारना इस मेले के महत्व को कई गुना बढ़ा देता है क्योंकि निश्द रूप से जैसा हम जानते हैं आपका जन कलावे शिल्प से स्मृद्ध प्रदेश उडिसा में हुआ था जाक कोणारक का प्रसिद सूर्य मंदिर, पुरी का जगनात मंदिर, भुनेश्वर का लिंगराज मंदिर, मुक्तेश्वर रादी अनेक मंदिर पत्थर की इकलाव कर्कियों से विशेश विख्यात हैं आप उस उडिसा में पली बड़ी हैं, जहां पीपल का काम, पीतल और बेल धातू, जांदी और पत्थर की महीन नकाशी जैसे हल्प शिल्प के विख्यात हैं वहाँ पर पुरी अपनी बालू कला, कटक अपने चांदी के तारकशी काम और ताड के पट्चित्र, नेलगरी पत्थर के वर्तनों और विधिन आदिवासी प्रभावित संस्कृतियों के लिए जाना जाता है संबल्पुरी कपड़ा विशेश रूप से संबल्पुरी साड़ी की कलात्मग भव्यता देखते ही बनती है उडिसा में उपलब्द, इकत, बान, बंधा, बोमकाई, पसपल्ली, अतकर का साड़ियां में ये परसिद्ध है जैसा के अभी मैंने जिक्र किया कि मेले का सहभागी राज्य पंजानिया है इसी तरह से हमारा जो सहभागी राज्य है वो गुजरात है इस वार हर वर्ष मेले में एक कंट्री पार्डनर और एक सहभागी राज्य इनका भी हम योगदान लेते हैं इस मेले में 40 से अधिक देश और ये पहली बाहर है इतना बड़ा रिकॉर्ड बना है कि 40 से अधिक देशों ने इसमें भाग लिया है इसलिए वास्तों में इस मेले को अंतर रास्टे कहना ये उचित होगा क्योंकि देश और विदेश के जो कलाकार हैं उन शिल्पकारों की कल्पनाओं से सरोबार कलाकृती से सुज़ित इस हर्सकल मेले को की छटा देखते ही बनती है